नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. The pain just doesn't stop for Pakistan. तो अभी भी पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट में है। इनका पूरा प्रयास था यहाँ पर कि इस बार की FATF की मीटिंग में ये ग्रे लिस्ट से बाहर निकलेंगे, एटलीस्ट कुछ समय के लिए तो बाहर निकलेंगे। मगर FATF members ने यहाँ पर वोट किया और ये डिसाइड किया कि नहीं, अभी पाकिस्तान FATF की ग्रे लिस्ट में रहेगा। नाउ ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है इनके लिए। इसलिए ओपनली पाकिस्तान के विदेश मंत्री अब ये कह रहे हैं कि भारत एक षड्यंत्र रच रहा है और इनकी जो कॉन्स्पिरेसी है पाकिस्तान की इमेज को ख़राब करने की, उसी का पार्ट है कि पाकिस्तान को हमेशा FATF की ग्रे लिस्ट में रखो। तो ये तो खैर आरोप हो गया पाकिस्तान की साइड से, मगर मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान की जो फ्रस्ट्रेशन है ये काफ़ी हद तक समझ भी आती है, क्योंकि फाइनेंशियली इनको बहुत लॉस हुआ है because of FATF grey list. आपको ये बात समझनी होगी, पाकिस्तान ऐसा नहीं है कि सिर्फ 2018 से FATF की ग्रे लिस्ट में है। आप अगर 2008 में जाओ तो पहली बार ये आए थे ग्रे लिस्ट में FATF की, उसके बाद 2009 में बाहर निकले, फिर 2012 में फिर से अंदर चले गए और उसके बाद ये लोग बाहर आए थे 2015 में, और फिर 2015 के बाद 2018 में फिर से FATF की ग्रे लिस्ट में चले गए। तब से लेकर अब तक ये FATF की ग्रे लिस्ट में ही हैं। कई देश आपको मिलेंगे बाय the way आज के समय FATF की ग्रे लिस्ट में। FATF की जो ब्लैक लिस्ट है वहां पे आपको तो सिर्फ मिलेंगे दो देश, ईरान और नॉर्थ कोरिया। मगर ग्रे लिस्ट में कई देश है जिनकी लिस्ट मैं आपको दिखाऊंगा, मगर उनमें से कोई भी देश ऐसा नहीं है जो पाकिस्तान की तरह ऑलमोस्ट 10 साल बिता चुका है FATF की ग्रे लिस्ट में। तो ये जो इन्होंने टाइम बिताया है, जो इन पर सैंक्शंस लगे हैं FATF के, उसकी वजह से टोटल लॉस इनकी इकोनॉमी को हुआ है a massive 38 billion dollars. 38 billion dollars मतलब कि इंडियन रुपीस में रफली आप कह सकते हैं 2,77,000 करोड़ रुपए। और बाय the way ये ऐसा नहीं है कि कोई इंडियन मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तान के ही एक इकोनॉमिस्ट ने इस पर एक रिपोर्ट पब्लिश करी थी और इस पर मैंने वीडियो बनाई थी आज से कई महीने पहले, 38 बिलियन लॉस फॉर पाकिस्तान। और ये सब जो कैलकुलेशन है बाय the way ये है 2019 की, अभी 20, 21 और अब 2022 तक भी ये FATF की ग्रे लिस्ट में रहने वाले हैं। तो उसका आप अगर टोटल कैलकुलेशन करेंगे तो आराम से जो ये फिगर है 40 बिलियन डॉलर तक भी पहुंच जाएगी। नाउ पाकिस्तान ये क्यों कह रहा है कि इंडिया षड्यंत्र कर रहा है? देखो FATF के आज के समय है 39 मेंबर कंट्रीज। ऑफिशियली जो इनकी वेबसाइट है वहां से मैं आपको डेटा दे रहा हूं। यहाँ पे आप देख पाओगे मेंबर कंट्रीज की लिस्ट है। यहाँ पे आपको इंडिया मिलेगा, इसराइल भी है, यूएस, यूनाइटेड किंगडम, जापान भी यहाँ पे आपको मिलेगा। उसके अलावा चाइना, टर्की, सऊदी अरेबिया भी यहाँ पर मेंबर कंट्रीज है। तो ये सब देश मिलकर डिसाइड करते हैं कि कौन सा देश FATF की ग्रे लिस्ट में जाएगा, मतलब कि वहाँ पे कम पनिशमेंट मिलती है, और कौन सा देश FATF की ब्लैक लिस्ट में जाएगा, जहाँ पर इस टाइप के सैंक्शन लगते हैं कि पूरी इकोनॉमी को 100 बिलियन से लेकर 150 बिलियन का नुकसान भी हो सकता है। और हाँ, ये बात मैं क्लियर कर दूं कि FATF का जो ये सिस्टम है ब्लैक लिस्ट ग्रे लिस्ट का, ये शुरू हुआ था 2000 में। और FATF के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं, ये आपको मिलेंगे फ्रांस में। और जो इनकी लिस्ट है ब्लैक लिस्ट ग्रे लिस्ट, ये नाम दिए हैं मीडिया ने। ऑफिशियली ये लोग अपने डॉक्यूमेंट में ब्लैक लिस्ट को कहते हैं कॉल फॉर एक्शन लिस्ट, और ग्रे लिस्ट जिसमें पाकिस्तान है इसको ये लोग कहते हैं अदर मॉनिटर्ड जुरिस्डिक्शंस। और अभी पाकिस्तान के साथ FATF की ग्रे लिस्ट में कौन-कौन से देश हैं ये मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे आपको कई देश मिलेंगे जिनकी वैसे इंटरनेशनल रेपुटेशन काफ़ी अच्छी है, वो आसियान देश भी हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाएंगे फिलीपींस आपको मिलेगा। जी हाँ, ये वही फिलीपींस है जिसको हम ब्रह्मोस देने की बात कर रहे हैं आज के समय, ये FATF की ग्रे लिस्ट में है ना। यहाँ पे आपको समझना होगा FATF financial action task force, इनका सिंपली एक काम ये नहीं है कि आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई करनी है। ये लोग प्राइमरली फोकस करते हैं काले धन पर और ब्लैक मनी के मिसयूज पर। जो भी क्रिमिनल एक्टिविटीज होती है दुनिया भर में, जो भी टेररिस्ट एक्टिविटीज होती है दुनिया भर में, उनको फंड किया जाता है काले धन से। अगर हम प्रॉपरली ट्रेस कर पाए कि जो पैसा जनरेट किया जा रहा है, जो पैसा छपता है, वो कहाँ पर जा रहा है, किस रास्ते जा रहा है, तो दुनिया में बहुत सारे जो अपराध हैं उनमें हम लगा सकते हैं रोक। तो FATF का मेन काम यहाँ पर यह होता है कि उन कंट्रीज को पनिश करना जहाँ पर प्रॉपर तरीके से पैसा कहाँ पर जा रहा है, पैसा कहाँ से आ रहा है, इसको लेकर कोई मैकेनिज्म नहीं है अपना और प्रॉपर तरीके से ये रूल्स फॉलो नहीं कर रहे। तो इसलिए काफ़ी बार यहाँ पे आप अच्छी रेपुटेशन वाली कंट्रीज को भी देख लेंगे, मगर वो ज़रा टाइम तक यहाँ पे रहते नहीं है, मैक्सिमम एक दो साल यहाँ पर रहे, फिर उसके बाद अगला नंबर आया दस पंद्रह साल बाद। पाकिस्तान इस मामले में यूनिक केस है, इन्होंने ऑलमोस्ट इसको अपना सेकेंड होम ही बना दिया है। और यहाँ पे आप देख पाओगे FATF ने हाल ही में एक वीडियो भी रिलीज करी जहाँ पर यह बताया कि मनी लॉन्ड्रिंग जो इनका एक मेन कंसर्न है दुनिया में, ये इंपॉर्टेंट क्यों है, इसको रोकना इंपॉर्टेंट क्यों है। यहाँ पे आप देख पाओगे ग्लोबलाइज वर्ल्ड में मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना बहुत ही इंपॉर्टेंट है और fighting money laundering is more important than ever. Trillions of dollars are laundered every year. मतलब कि काले धन को किसी तरीके से बैंक अकाउंट्स में या फिर जो मेन मुख्य धारा होती है वहाँ पे पहुँचाना। तो FATF इन सब के अगेंस्ट काम करता है। पाकिस्तान की प्रॉब्लम यह है कि ना सिर्फ यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग एक बहुत बड़ा इशू है, उस सब के अलावा यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस डेजिग्नेटेड आतंकवादी भी हैं जो पाकिस्तान में मनी लॉन्ड्रिंग करके बहुत से और कंट्रीज में पहुंचाते हैं दूसरे आतंकवादी संगठनों को। तो इसलिए FATF ने बहुत ही लंबे समय से रखा है पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में। अब यहाँ पे आप पूछेंगे पाकिस्तान को प्रॉपरली FATF की ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए करना क्या होगा। देखो इसके दो आंसर्स हैं। एक तो यह है कि टेम्परेरी बेसिस पर कोई बड़ी बात नहीं है कि पाकिस्तान अगले साल निकल जाए, मगर चांसेस बहुत हाई है कि एक साल बाहर रहने के बाद पाकिस्तान फिर से ग्रे लिस्ट में आ जाए, क्योंकि इनके यहाँ जो पूरा एक इकोसिस्टम है, कई आतंकवादी हैं, उसके अलावा सो कॉल्ड उनकी चैरिटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग करती है, जो इनके यहाँ इकोसिस्टम है उसको तोड़ना बहुत ही मुश्किल है। उन आतंकवादी संगठनों के खिलाफ जो भी एक्शन लेगा उस सरकार को डर ये होगा कि बैकलैश ना आ जाए, ये फिर बॉम्ब ब्लास्ट करने ना स्टार्ट कर दे पाकिस्तान में। तो ये बहुत ज़्यादा आराम आराम से एक्शन लेंगे इस पर। और जो ये इशू है पाकिस्तान का, ये आने वाले दस साल तक कहीं जाता हुआ दिख नहीं रहा। इस बार भी आप अगर देखो तो इन्होंने FATF के सामने जो टोटल 27 एक्शन आइटम्स की लिस्ट थी उसमें से 26 अचीव कर ली। इनकी ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छी थी, मगर एक एरिया में यहाँ पे कुछ काम हुआ नहीं, वो है कन्विक्शन रेट। यहाँ पर क्या होता है कि कई आतंकवादियों को ये कोर्ट तक तो पहुंचा देते हैं, मगर उसके बाद कन्विक्शन नहीं होती। जज काफ़ी हद तक डरे होते हैं, जज काफ़ी हद तक जो गवर्नमेंट है और जो इनकी आर्मी है उनके इन्फ्लुएंस के अंडर होते हैं। तो कभी भी आप देखोगे इनके यहाँ कोई बड़े आतंकवादी को सज़ा नहीं होती बहुत ही लंबे समय तक। और ये मैं नहीं कह रहा, ये 2016 में आई रिपोर्ट पीस वर्क्स कह रही है कि पाकिस्तान में जो ओवरऑल कन्विक्शन रेट है ये बहुत ज़्यादा पुअर है। तो जब तक इस चीज़ को ये इंप्रूव नहीं करते, someone has to bite the bullet, एक ईडियम होता है इंग्लिश में बाइट द बुलेट, मतलब कि कठिन मुश्किल निर्णय लेना। इमरान खान के सामने यहाँ पे ऑप्शन अभी ये है कि इनके यहाँ जो आतंकवादी संगठन है उनके खिलाफ एक प्रॉपर एक्शन ले। अगर कल को कोई बैकलैश होती है, झेले उसको। मैक्सिमम क्या होगा, एक दो इंटरनेशनल क्रिकेट के जो टूर हैं ये कैंसिल हो जाएंगे, टीम्स फिर से पाकिस्तान को विजिट करना बंद कर देगी। मगर इससे लॉन्ग टर्म में पाकिस्तान अपने यहाँ जो आतंकवाद की प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कर सकता है। हाँ, अब इसके आगे एक और क्वेश्चन ये भी आता है कि क्या पाकिस्तान की गवर्नमेंट चाहती भी है इन ग्रुप्स को ख़त्म करना, या इनकी सरकार आज ही मानती है कि भविष्य में ये इन ग्रुप्स को इस्तेमाल कर सकते हैं against India? That remains to be seen. और हाँ, फाइनली एग्जाम पर्सपेक्टिव से मैं आपको ये भी बता दूं कि इस वक्त FATF की प्रेसिडेंसी किस कंट्री के पास है। तो इस वक्त इनकी प्रेसिडेंसी है जर्मनी के पास। जर्मनी के डॉक्टर मार्कस प्लायर ये इस वक्त FATF के प्रेसिडेंट है और 2022 तक ये रहेंगे FATF president. And finally यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, चूज करो यहाँ पर अपना course, for example UPSC, click on get subscription और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। दोनों कोर्सेज में पूरा सिलेबस आपका कवर होगा, फ्री में टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी यहाँ पर। मगर आइकॉनिक कोर्स स्पेशल इसलिए है क्योंकि यहाँ पे मिलता है आपको एक पर्सनल कोच जो इंश्योर करेगा कि पूरे 12 महीने या फिर जितना भी टेन्योर है आपके कोर्स का, आप उस दौरान प्रॉपरली कोर्स को फॉलो करें। तो यहाँ पे जो प्राइस लिखा है ये कभी भी पे मत कर देना, यूज करो यहाँ पे प्रोमो कोड PD10 और प्राइसेस गिर जाएंगे, यू कैन सेव मनी। हर महीने मैं आपको बता दूं हजारों बच्चे फ्रॉम वेरियस एग्जाम, चाहे आईआईटी हो, GATE, UPSC, they use the promo code PD10 and save money. So आपको भी मैं यही कहूंगा, use the code, save money, because money saved is money earned. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.